pair rule genes पे। pair rule genes के बारे में पढ़ लेते हैं। pair rule genes क्या होते हैं? ये एक्टिवेट होते हैं 13 टू 14 साइकिल ऑफ, जब ड्रोसोफिला की डेवलपमेंट में हम सिनकाइशियल स्पेसिफिकेशन बता रहे थे तो वहाँ पे जो 13 14 साइकिल होती वहाँ पे ये जीन एक्टिवेट हो चुके होते हैं। बट आफ्टर गैप जीन, लेकिन कंडीशन क्या है, गैप जीन के बाद ही होंगे। एक्टिवेट कब होंगे? तो मीन्स कि गैप जीन पहले हो जाएंगे और 13 टू 14 साइकिल में ही पेयर रूल जीन एक्टिवेट होते हैं, लेकिन गैप, क्योंकि 13 साइकिल में गैप जीन भी एक्टिवेट हो जाते हैं, लेकिन गैप जीन के बाद ही पेयर रूल जीन एक्टिवेट होते हैं। After division of 13 first indication of segmentation gene, जैसे ही, जैसे हमने बताया ना 13 साइकिल पे गैप जीन एक्टिवेट होते हैं, जैसे ही 13 साइकिल आता है, हम्म, आपको पता है कि टेंथ पोजीशन, टेंथ साइकिल से गैस्ट्रुलेशन का ट्रांजिशन होता है, मतलब गैस्ट्रुलेशन वाली फेज आती है, और इसके बाद जब 13 साइकिल आती है तो सेगमेंटेशन जीन का फर्स्ट इंडिकेशन मिलता है कि अब सेगमेंटेशन होना शुरू होगा। The first indication of segmentation gene, the protein product of gap gene activate the transcription factor of pair rule gene. तो 13 साइकिल के बाद क्या होगा, सेगमेंटेशन जीन एक्टिवेट, एक्टिव होते हैं और सबसे पहला क्या होता है, गैप जीन बनते हैं और गैप जीन ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर की तरह काम करते हैं पेयर रूल जीन को, और पेयर रूल जीन एक्टिवेट हो जाते हैं। It involve in development of segment embryo of insect, मतलब कि पेयर रूल जीन अब सेगमेंट्स बनाएंगे एम्ब्रियो में। गैप जीन ने तो बाउंड्रीज बनाई, लेकिन अब पेयर रूल जीन क्या बनाएंगे, सेगमेंट्स बनाएंगे ड्रोसोफिला में। Its expression subdivided the embryo into stripes series, मतलब कि सीरीज ऑफ स्ट्राइप्स बनती हैं। जैसे आप ड्रोसोफिला देखेंगे तो कुछ इस तरह का, इस तरह का स्ट्राइप्स दिखते हैं ना, तो स्ट्राइप्स बनते हैं। अभी इसका मतलब आपको समझ में आ जाएगा। And set the boundary of parasegment, और इसी समय पैरासेगमेंट्स की भी बाउंड्री सेट होती हैं। सेगमेंट्स और पैरासेगमेंट्स अभी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। हम्म। अब इसके बाद चलिए सेगमेंट्स और पैरासेगमेंट्स आ गया। आप जैसे आप लोग सुनते हो कि सेगमेंट्स और पैरासेगमेंट्स क्या है। The segmentation gene divide into 14 parasegments. ये जो आपको दिख रहे हैं यहाँ पे, जो ये, ये जो दिख रहा है ये सेगमेंट्स हैं। सेगमेंट्स में आपने जैसे हम लोग पढ़ते हैं ना, हेड में 3 थे, मैंडिबल, मैक्सिला, लेबियल, ये सब आपने पढ़ा होगा ऑर्थोपोड्स में। इसके बाद फिर T one, T two, T three, thorax के 3 सेगमेंट्स, तो ये सारे सेगमेंट्स चल रहे हैं, इनको हम लोग सेगमेंट्स बोलेंगे। हम्म, फिर एब्डोमेन के 1 टू ए एट होता है या फिर कुछ केसेस में 9 होते हैं, तो मान लीजिए यहाँ पे 9 दिए हुए हैं, A one to A nine abdominal segment हो गए। अब इनके कंपार्टमेंट्स, अब ये एक सेगमेंट है, ये क्या है, ये एक एक सेगमेंट्स हैं, ठीक है, ये एक एक सेगमेंट्स आपको दिख रहे हैं। अब इन सेगमेंट्स में कंपार्टमेंट होते हैं, इन सेगमेंट्स के भी कंपार्टमेंट होते हैं, कुछ ऐसे, कैसे कंपार्टमेंट होते हैं, जैसे कि पहला ऐसे शुरू हो रहा है, जो पहला सेगमेंट है उसका पोस्टीरियर, हम्म, और बीच में फिर ये दिखा है, मतलब कहने का ये है कि सेगमेंट, कोई भी सेगमेंट को हम पैरा सेगमेंट नहीं कह सकते हैं डायरेक्ट फॉर्म में, और किसी भी पैरा सेगमेंट को हम सेगमेंट नहीं कह सकते हैं। इसके बाद तो यहाँ पे क्या है कि पैरा सेगमेंट, आप, आपको ये ध्यान रखना है कि कब हम ये नहीं कह सकते हैं कि अगर ये एक सेगमेंट है, ये सेगमेंट है तो इसको हम पैरा सेगमेंट कह रहे हैं, ये हम नहीं कह सकते हैं। सेगमेंट और पैरा सेगमेंट की डेफिनेशन मतलब अलग है, लेकिन सब कोऑर्डिनेशन में ही चल रहा है, सेगमेंट के साथ पैरा सेगमेंट्स भी दिख रहे हैं। इसका मतलब कि मान लीजिए कोई ये एक सेगमेंट है, हम्म, इस सेगमेंट में कुछ ऐसे कंपार्टमेंटेशन होता है, हम्म, अब दूसरा ये सेगमेंट है, इसमें भी कुछ ऐसा कंपार्टमेंट, इसको मानिए सपोज हम पोस्टीरियर मानते हैं, क्योंकि ये कोई सेगमेंट है, एक सेगमेंट का भी अपना एंटीरियर और अपना पोस्टीरियर होगा। अब ये सेगमेंट्स में बीच में ये कंपार्टमेंटेशन हो गया, तो यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे पोस्टीरियर है, फिर यहाँ पे एंटीरियर हो गया, तो ये क्या हो गया, अब ये दूसरा मान लीजिए, फिर यहाँ पे ये एंटीरियर हो गया, फिर यहाँ पे पोस्टीरियर हो गया। अगर आप यहाँ पे इसको ध्यान से देखें तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है कि ये एक लाइन दिख रही है, ये एक लाइन दिख रही है, हम्म, इस लाइन के बाद फिर यहाँ पे कंपार्टमेंट दिख रहे हैं, दो कंपार्टमेंट दिख रहे हैं। तो एक फिर इस वाले पे जाइए, इस वाले सेगमेंट पे जाइए, तो इस सेगमेंट में आपको दो कंपार्टमेंट दिख रहे हैं, एक कंपार्टमेंट एंटीरियर है और एक कंपार्टमेंट पोस्टीरियर है। हम्म, तो इसका मतलब क्या है कि एक सेगमेंट का एंटीरियर और दूसरे सेगमेंट का पोस्टीरियर मिलके बनाता है पैरा सेगमेंट। ठीक है, एक, एक सेगमेंट का एंटीरियर और दूसरे सेगमेंट का पोस्टीरियर मिलके बनाता है पैरा सेगमेंट। तो इस तरीके से ये पूरा अरेंजमेंट होता है। और क्योंकि तीन, तीन, आ, तीन इसके सेगमेंट्स होते हैं, वन टू थ्री, थ्री सेगमेंट्स इस, इसके हो गए हेड के, क्योंकि इसमें तीन पार्ट बनते हैं। फिर थ्री थोरेक्स के सेगमेंट होते हैं, तो थ्री थ्री सिक्स हो गया, हम्म, और फिर ये कितने एट हो गए या नाइन मान लीजिए, तो इसको अगर हम लोग कर लेते हैं तो टोटल हमारे फोर्टीन पैरा सेगमेंट्स बन जाते हैं। और एक सेगमेंट में एक, मतलब अगर एक पैरा सेगमेंट की बात करें तो एक सेगमेंट का एंटीरियर होगा, दूसरे सेगमेंट का पोस्टीरियर होगा, उसको बोलते हैं para segment. The segmentation gene divide 14 parasegment. The parasegment of embryo don't become the segment of larva or adult. हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि कोई भी पैरासेगमेंट सेगमेंट बन सकता है किसी भी लार्वा का। हम्म? Somehow they comprise the posterior part of an anterior segment, है ना। एंटीरियर सेगमेंट जो है उसका कोई भी एक पैरा सेगमेंट किसी सेगमेंट का एंटीरियर लिया हुआ है और दूसरे सेगमेंट का पोस्टीरियर लिया हुआ है, तो इसीलिए हम ये नहीं कह सकते हैं कि कोई भी सेगमेंट पैरा सेगमेंट हो सकता है, कि अगर टी वन सेगमेंट है तो उसको हम लोग टी वन पैरा सेगमेंट कह दें, ऐसा नहीं हो सकता है। ठीक, तो इसी, इसी चीज को यहाँ पे बताया गया और इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। आगे चल के हम बताएंगे कि किस तरह से जो ये सेगमेंट्स के एंटीरियर पोस्टीरियर डिसाइड हो रहे हैं, जब Segment Polarity जीन में इसका मेन रोल होता है, क्योंकि हर सेगमेंट की भी तो अपनी पोलरिटी है।
इसलिए सेगमेंट में भी पोलरिटी को करने के लिए कि एक सेगमेंट है, एक एम्ब्रियो है, इसका तो ये एंटीरियर पोस्टीरियर है, अब ये जो सेगमेंट्स दिख रहे हैं इनके भी एंटीरियर पोस्टीरियर हैं, तभी तो डिसाइड होगा कि लेग इस तरफ को लगना है कि पीछे की तरफ लगना है। मतलब अगर एक टी वन सेगमेंट में लेग लग भी रहा है तो लेग की भी तो अपनी पोजीशन होगी टी वन सेगमेंट में, कि टी वन सेगमेंट तो भाई एक, एक, एक अमाउंट में सेगमेंट है ना, तो कहाँ पे लगना है, एंटीरियर साइड में सेगमेंट के लगना है कि पोस्टीरियर साइड में लगना है, तो ये भी तो डिसाइड होना है। तो इसीलिए ये पैरा सेगमेंट का, अम, बन, मतलब होता है डेवलपमेंट, जिससे कि क्या होता है कि ये डिसाइड करते हैं आगे कि कैसे एक्सप्रेशन करनी है। हम्म, तो फोर्टीन पैरा सेगमेंट जीन होते हैं, जिसमें कि एट एब्डोमिनल होते हैं, थ्री माउथ के होते हैं और थ्री थोरैक्स के होते हैं। ठीक, तो इतना आपको ये समझ में आ गया कि सेगमेंट और पैरा सेगमेंट क्या होते हैं। सेगमेंट्स जो आपको ये T one, T two, T three सब दिख रहे हैं, इन सेगमेंट्स के होते हैं कंपार्टमेंट, एंटीरियर पोस्टीरियर, और एक सेगमेंट का एंटीरियर दूसरे सेगमेंट का पोस्टीरियर मिलके बनाता है पैरा सेगमेंट्स। और इन पैरा सेगमेंट्स में जो आगे चल के जो फ्यूजी टोराजो ये सब हम जीन अभी आगे बताने वाले हैं, उन जीन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है ये सेगमेंट और पैरा सेगमेंट को डिसाइड करने में। हम्म? अब जो पेयर रूल जीन होते हैं वो दो तरह के होते हैं। पेयर रूल जीन एक होते हैं प्राइमरी पेयर रूल जीन और दूसरे होते हैं secondary pair rule gene. Primary pair rule gene पहले ही एक्सप्रेस होंगे, मतलब सेकेंडरी gap genes के बाद prime pair rule gene express होंगे। पेयर रूल जीन में भी प्राइमरी पेयर रूल जीन पहले एक्सप्रेस होंगे, ये प्राइमरी पेयर रूल जीन है। हम्म? और इसके बाद फिर, और ये किससे एक्टिवेट होंगे, gap genes से। इसके बाद, इसके बाद जो जीन एक्सप्रेस होंगे पेयर रूल जीन, उनको सेकेंडरी पेयर रूल जीन कहते हैं। और टोटल ये पेयर रूल जीन है। पेयर रूल जीन कौन सा, हेयरी, इवन स्किप्ड, रंट, है ना, fuji terrazzo, odd skipped, sloppy paired, paired, odd paired. ठीक, तो ये जीन आपको याद करने पड़ेंगे। याद करने के लिए आप ऐसे याद कर सकते हैं कि जैसे यहाँ पे एच लिखा हुआ है तो हर एच, एच लिखा हुआ तो इसको हर याद कर लीजिए, हर, ठीक है। इसके बाद हर मीन्स तो समझ शी है ना, हर, और इसके बाद एक ये वर्ड आप याद कर लीजिए, ठीक है। इसका मतलब होता है ये एक फेशियल मेकअप रिमूवर है। हम्म, तो फूप्स का मतलब क्या हो गया, fuji terrazzo, fuji terrazzo, odd skipped, odd paired और पेयर्ड और स्लॉपी पेयर्ड, ठीक है। हर फूप्स, तो हर फूप्स मतलब कि आ, हर मतलब शी, और उसका क्या है, फेशियल मेकअप रिमूवर का एक कॉस्मेटिक है, आप समझ लीजिए। तो क्या हो गया, हर फूप्स। इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं। तो ये जीन हो गए कौन से, पेयर रूल जीन। अब इसके बाद अब इन, इन जीन्स के बारे में हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं।
ये रेगुलेट होते हैं, ये जीन रेगुलेट होते हैं सब्सिक्वेंट एक्स, मतलब इन ये जीन क्या करने वाले हैं। अभी जब ये जीन एक्सप्रेस हो जाएंगे, पहले प्राइमरी पेयर रूल जीन होंगे, फिर सेकेंडरी पेयर रूल जीन होंगे, और एक्सप्रेस होने के बाद ये क्या करेंगे, सेगमेंट पोलरिटी जीन को के जो सब्सिक्वेंट जीन है, अभी आने वाले कौन से जीन है, सेगमेंट पोलरिटी जीन, उनको रेगुलेट करते हैं ये जो पेयर रूल जीन होते हैं। The expression and function of pair rule gene reveals the first periodic pattern in the Drosophila. Periodic pattern मतलब कि T one, T two, T three इस तरह से बन रहे हैं ना, पीरियोडिक फॉर्म में एक पैटर्न बन रही है सेगमेंट्स की, तो हम लोग उसको पीरियोडिक पैटर्न कहेंगे ड्रोसोफिला का। तो जो ये जीन होते हैं यही सबसे पहले पीरियोडिक पैटर्न दिखाते हैं ड्रोसोफिला में। The enhancer of primary pair rule gene are recognised by gap gene protein. Gap gene मतलब कि प्राइमरी पेयर रूल जीन के लिए कौन होते हैं भाई, प्राइमरी पेयर रूल जीन को कौन एक्टिवेट करता है, गैप जीन। तो गैप जीन को एज ए इनहेंसर वो काम कर सकते हैं। It is thought that different enhancer का मतलब समझ रहे ना, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में आपने जब पढ़ते हैं ट्रांसक्रिप्शन तो वहाँ पे देखते हैं ना कि कितने इन्हेंसर और प्रमोटर से अपस्ट्रीम रीजन पे इन्हेंसर होते हैं, तो वही सब मॉलिक्यूल्स की यहाँ पे बात की जा रही है। The enhancer of primary pair rule genes are recognised by the gap gene protein. It is thought that different concentration of gap gene protein determine whether a pair rule is transcribed or not, which divide the embryo into periodic units. ठीक है, मतलब कि यही जीन कि इनके कॉन्सेंट्रेशन के अकॉर्डिंग ये डिटरमाइन होगा, जो गैप जीन जो भी इन्हेंसर मॉलिक्यूल होंगे फिर वो एक्सप्रेस होंगे कौन पेयर रूल जीन, और उनके कॉन्सेंट्रे गैप जीन के कॉन्सेंट्रेशन से डिटरमाइन होगा कि पेयर रूल जीन ट्रांसक्राइब होंगे कि नहीं होंगे। अगर गैप जीन के इन्हेंसर ना हो तो फिर ट्रांसक्रिप्शन नहीं होगा, अगर है तो ट्रांसक्रिप्शन हो जाएगा। और उसी के अकॉर्डिंग ये पीरियोडिकली हमें ड्रोसोफिला का स्ट्रक्चर, पीरियोडिक डिटर्मिनेशन या पैटर्न की फॉर्मेशन होती है। The gap gene and pair rule gene class of gene was originally defined by their loss of function phenotype, deletion with two segment periodically. ये जैसे हमने गैप जीन को बताया कि अगर कोई जीन गायब हो जाता है, म्यूटेट हो जाता है, तो वहां पे एम्ब्रियो में एक गैप डेवलप हो जाती है, ठीक, तो इसलिए उनको गैप जीन कहा गया। यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे अगर पेयर रूल जीन को पेयर रूल जीन इसलिए कहा गया कि अगर इनमें से एक जीन गायब होगा तो उसके अल्टरनेटिव दूसरा जीन भी गायब हो जाता है, ठीक है, तो इसीलिए इसको बोला गया है पेयर रूल जीन, क्योंकि इसके साथ साथ अल्टरनेटिव फिनोटाइप मतलब अल्टरनेटिव जो जीन जिस जिसमें म्यूटेशन नहीं किया गया वो भी गायब हो जाएगा। तो pair rule gene class of gene originally defined their loss of function phenotype deletion with two segment periodically. एक को अगर डिलीट करेंगे तो दूसरा अपने आप से गायब हो जाएगा, तो इसीलिए इनको कहा गया pair rule gene. Pair rule gene transcription consequently in a striped pattern. Striped pattern में जैसे कि आप ड्रोसोफिला में देखते हैं ना, स्ट्राइप्स दिखते हैं, तो इनकी जब एक्सप्रेशन होती है तो ड्रोसोफिला पे स्ट्राइप्ड के फॉर्मेशन होते हैं। सेवन वर्टिकल band perpendicular to anterior posterior axis. आप देखेंगे तो क्या होगा कि अगर ड्रोसोफिला की हम एम्ब्रियो की बात करें तो anterior to posterior, anterior to posterior इसमें वर्टिकल बैंड्स ऐसे दिखते हैं, ठीक है, सेवन बैंड्स दिखते हैं। हम्म, अभी ये कैसे बनते हैं अभी हम लोग आगे बात करते हैं। अब इसके बाद ये देखिए यहाँ पे ड्रोसोफिला का एक स्ट्रक्चर हमने बनाया है, ठीक। अब यहाँ पे आप को देखिए ये क्या है कि ये ड्रोसोफिला का स्ट्रक्चर। अब कितने होते हैं अगर हम लोग यहाँ पे ये पेयर रूल जीन को गिने तो कितने हैं, one two three four five six seven eight, कितने हैं, एट पेयर रूल जीन्स। कितने हैं, एट पेयर रूल जीन्स, ठीक है, eight pair rule gene, eight pair rule gene है। इन एट पेयर रूल जीन की एक्सप्रेशन ड्रोसोफिला में कैसे होती है, हुँ? तो और हम बार बार बोल रहे हैं कि सेवन स्ट्राइप्स में दिखते हैं, तो जो ये एट पेयर रूल जीन जो आपको दिख रहे हैं वो ऐसे एक्सप्रेस होते हैं। ये आप देख पा रहे हैं डायग्राम यहाँ पे, ये आपको जैसे ये यहाँ पे अगर आप ये गिनेंगे ना तो ये एट है, तो ये क्या है, ये एट पेयर रूल जीन है, एट पेयर रूल जीन है, ठीक। अब सेवन स्ट्राइप्स में तो यहाँ पे देख रहे हैं कि ये जो हमने ऐसे लिखा है रेड कलर से, ये वन, ये वन लिखा है, ठीक, ये टू लिखा है, तो ये एट पेयर रूल जीन यहाँ पे देखिए एक्सप्रेस हो रहा है, एट यहाँ पे एक्सप्रेस हुए, फिर इसके बाद एट यहाँ पे एक्सप्रेस हो रहे हैं, एट यहाँ पे, एट यहाँ पे, ये सेवन स्ट्राइप्स में एक्सप्रेस हो गए हैं। तो ये क्या हो गया, ये सेवन स्ट्राइप्स हो गए। अब ये सेवन स्ट्राइप्स कैसे फोर्टीन पैरा सेगमेंट्स बनते हैं, ये जो सेवन स्ट्राइप्स मतलब कि जो जो एट पेयर रूल जीन है, जो हमने हर फूप्स बताए, वो जो एट पेयर रूल जीन है वो ऐसे ऐसे करके ड्रोसोफिला में एक जगह पे इस तरह से पैटर्न स्ट्राइप्स फॉर्म में एक्सप्रेस हो रहे हैं। अब जैसे लिखा है ना one to seven stripes, one to seven stripes, तो ये वन टू सेवन स्ट्राइप्स आप देख पा रहे हैं। Eight sub stripes, eight sub stripes क्यों कहा गया, क्योंकि इनके अंदर क्या एट जीन है, एट जीन की एक्सप्रेशन हो रही है, एट पेयर रूल जीन की एक्सप्रेशन हो रही है। एक स्ट्राइप में एट पेयर रूल जीन, दूसरे स्ट्राइप में एट पेयर रूल जीन, तीसरे स्ट्राइप में एट पेयर रूल जीन, और जहां एक्सप्रेशन नहीं हो रही है, जैसे कि यहाँ पे एक्सप्रेशन नहीं हो रही है तो यहाँ पे पेयर रूल जीन नहीं है, ठीक है, यहाँ पे पेयर रूल जीन नहीं है, ये सब जगह पे क्या है, पेयर रूल जीन नहीं है। समझ रहे हैं बात को? तो ये क्या हो गया, eight pair rule gene seven stripes में एक्सप्रेस होंगे और जो बीच बीच में गैप है वहां पे एक्सप्रेशन नहीं होगी, तो इसलिए ड्रोसोफिला में एक पैटर्निंग दिखती है, जहां पे ये एक्सप्रेस होंगे वहां पे बैंड दिखेगा, जहां पे एक्सप्रेस नहीं होंगे वहां पे बैंड नहीं दिखेगा। और इनको फोर्टीन पैरा सेगमेंट्स कैसे कहा गया, जैसे कि मान लीजिए कि ये वन टू सेवन हो गया और सेवन के बाद फिर इनको नीचे से ऐसे ही eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen, तो ये क्या हो जाए, इनको पैरा सेगमेंट के फॉर्म में हम लोग इस तरह से कह पाते हैं, क्योंकि ये तो आपको पता है कि हर सेगमेंट पैरा सेगमेंट नहीं होता है, तो इनकी जो ये पेयर रूल जीन में इनको कैसे पैरा सेगमेंट गिना गया है, इस तरह से गिना गया है, ठीक। तो अब यहाँ पे जैसे मान लीजिए ये क्या हो गया, ये एक, ये क्या हो गया, ये एक पेयर रूल मतलब एक सेगमेंट हो गया, ये दूसरा हो गया, तीसरा, ये चौथा, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, ठीक है। ये इस तरह से ये फोर्टीन क्या हो जाते हैं, पैरा सेगमेंट्स हो जाते हैं। तो समझ में आई बात कि ड्रोसोफिला में पेयर रूल जीन कितने होते हैं, eight. Eight pair rule gene seven stripes में एक्सप्रेस होते हैं। वो किस तरह से, जहां जहां पे पेयर रूल जीन होंगे वहां वहां पे एक बैंड स्ट्राइप्स दिखती है, तो ये सेवन स्ट्राइप्स में एक्सप्रेस होंगे। बीच बीच में पेयर रूल जीन एक्सप्रेस नहीं होते हैं, उसी हिसाब से बैंड पैटर्निंग दिखती है। तो वन टू सेवन स्ट्राइप्स में एट सब डिवाइड सब स्ट्राइप्स होते हैं, क्योंकि एट पेयर रूल जीन है। हम्म, और, और इसको कहा जाता है, यहाँ पे अगर आप ड्रोसोफिला का स्ट्रक्चर देखें तो बीच बीच में आपको नहीं दिखता है, ब्राउन कलर का बैंड दिखता है, तो वो क्या है, वो वही वहाँ पे एक्सप्रेशन हुई होती है किसकी, मीन्स पेयर रूल जीन की, ठीक। तो उस, उसको कहा जाता है zebra stripe pattern along anterior posterior. अगर आप ड्रोसोफिला का स्ट्रक्चर देखें तो पूरा का पूरा उसमें क्या दिखता है, जेब्रा लाइक स्ट्रक्चर दिखता है कि बीच बीच में डार्क और लाइट ऐसा पैटर्न दिखता है। अब यहाँ पे कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं, हम लोग देख लेते हैं। Every pair rule gene expressed in seven stripes, seven stripes में एक्सप्रेस होते हैं। Divide the embryo into fourteen parasegments, है ना, फोर्टीन पैरासेगमेंट्स में करते हैं, जैसा हमने बताया कि हम लोग इसको स्ट्राइप्स वन टू थ्री सेवन और फिर इसको एट नाइन टेन इलेवन जहां जहां पे गैप है, तो इस तरह से ये पैरासेगमेंट्स हो जाते हैं। Each band correspond to one parasegment. एक बैंड, जैसे कि एक बैंड ये जो एक्सप्रेस वाली दिख रही है, दूसरी अनएक्सप्रेस वाली दिख रही है, तो ये बैंडिंग पैटर्न हो गई। तो ईच बैंड को हम लोग एक एक पैरा सेगमेंट मान लेते हैं। One vertical band of nuclei express the pair rule gene, then another band of nuclei doesn't express it. मतलब कहने का मतलब यही यहाँ पे बताया गया कि एक बैंड में पेयर रूल जीन एक्सप्रेशन हुई, मतलब कि एक स्ट्राइप्स में यहाँ पे इस वाले बैंड में अगर पेयर रूल जीन की एक्सप्रेशन हुई तो नेक्स्ट बैंड में उसकी एक्सप्रेशन नहीं हो रही है, क्योंकि यहाँ पे कोई एक्सप्रेशन शो नहीं हो रही है, फिर उसके नेक्स्ट होगी, तो इसी वजह से इसको क्या कहा जाता है, जेब्रा स्ट्राइप्स बोला जाता है। हम्म? अब बहुत इंपॉर्टेंट दो पेयर रूल जीन होते हैं, इवन स्किप्ट और फ्यूजिटराजो। कौन से? इवन स्किप्ट और फ्यूजिटराजो। तो इसमें अगर हम लोग इसकी बात करें तो इसमें यही एक इंपॉर्टेंट जीन है, आ, मतलब यही दो जीन इवन स्किप्ट और फ्यूजिटराजो। हम्म, तो इसकी अब हम लोग थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगर हम लोग इवन स्किप्ट और फ्यूजिटराजो की बात करते हैं तो ये देखिए इनकी एक्सप्रेशन कैसे दिखाई गई है। Even skipped pair rule gene were identified genetically by their pattern defect in alternate segment. यहाँ पे वही बात कही जा रही है कि अगर इनको हम लोग पेयर रूल जीन क्यों कहते हैं, क्योंकि इनका अल्टरनेटिव सेगमेंट में डिफेक्ट हो जाता है। अगर एक जीन को, सपोज कि एक जीन को हम आ, आ, वो कर दें, म्यूटेट कर दें, तो उसका अल्टरनेटिव जीन भी म्यूटेट हो जाएगा, मतलब कि गायब हो जाएगा। हम्म?
Expression of pair rule gene even skipped and fuji tarazo in alternating band in Drosophila early embryo. यहाँ पे वही दिखाया गया है कि कैसे पेयर रूल जीन और फ्यूजी टेराजो का एक्सप्रेशन अल्टरनेटिवली हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए जो पहला वाला येलो कलर का आपको थोड़ा सा डार्क दिख रहा है वो वन नंबर है, और वन नंबर ये क्या है, ये इवन स्किप्ड, इवन स्किप्ड। अब इसका मतलब क्या हुआ, ये जीन ऐसे हैं, इनका नाम इवन स्किप्ड क्यों रखा गया, इसलिए रखा गया है क्योंकि जैसे ही मतलब कहने का मतलब कि ये अगर म्यूटेट किए जाएंगे तो इसके बगल का जो इवन, क्योंकि इवन स्किप्ड कहाँ पे है, उन जगह पे पाया जा रहा है, one three five seven odd number पे पाया जा रहा है, ठीक है, one three five seven nine eleven thirteen odd number पे इवन स्किप्ड जीन पाया जा रहा है। और अगर इवन स्किप्ड को क्या कर दिया जाए, म्यूटेट कर दिया जाए, तो ये इवन नंबर को गैप करवा देगा, स्किप्ड करवा देगा, इसीलिए इसका नाम रखा गया इवन स्किप्ड, ठीक है। और फ्यूजी टेराजो का नाम तो ये जापानीज नाम है, इसका मैं मतलब अभी याद नहीं आ रहा है। फ्यूजी टेराजो एक जापानीज नाम पे ही रखा गया है, शायद पैटर्निंग कुछ है, मुझे याद नहीं है, ठीक। तो यहाँ पे तो समझ में आ गया कि इवन स्किप्ड का मतलब कि इवन मतलब अगर इस जीन को हम गायब करते हैं तो ये इवन नंबर के जीन को भी गायब करा देगा। इसका मतलब इसीलिए इनको पेयर रूल जीन कहा गया, क्योंकि ये डिफेक्ट कर देते हैं अपने अल्टरनेटिव। इसका अल्टरनेटिव कौन है, इवन स्किप्ड, पहले वाले इवन स्किप्ड स्किप्ड का अल्टरनेटिव कौन है, फ्यूजी टेराजो है, है ना। तो इसलिए क्या है कि इसको भी स्किप्ड करा देगा। तो यहाँ पे इवन जो ऑड नंबर है वहां पे है इवन स्किप्ड, और जो इवन नंबर है वहां पे कौन से, फ्यूजी टेराजो जीन है, और इनकी इस तरह से एक्सप्रेशन होती है ड्रोसोफिला में, ठीक है, ये एक्सप्रेशन होती है। अब इसके बाद देख लेते हैं, even skip Fuji Tarazo are important because they make difference in segment polarity gene, क्योंकि आगे चल के इनके, अभी हम लोग आगे सेगमेंट पोलरिटी जीन पढ़ेंगे, वहां पे आपको फ्यूजी टेराजो और इवन स्किप्ड का बहुत इंपॉर्टेंट रोल पता चलेगा, क्योंकि वही आगे चल के सेगमेंट पोलरिटी जीन को डिसाइड करते हैं कि उनको कैसे एक्सप्रेस करनी है। हम लोग आगे पढ़ेंगे हेजॉग सिग्नलिंग है, डब्ल्यू एन टी सिग्नलिंग, उसी के थ्रू, तो वो सिग्नलिंग भी कैसे डिसाइड होती है इन्हीं दो जीन की वजह से, इवन स्किप्ड और फ्यूजी टेराजो। ये पेयर रूल जीन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है सेगमेंट पोलरिटी जीन में, जो हम लोग आगे पढ़ेंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जैसे ये कुछ मॉलिक्यूलर लेवल का है, लेकिन थोड़ा सा समझ लेते हैं हम लोग। फॉर इवन स्किप्ड स्ट्राइप्स टू, अगर इवन स्किप्ड की स्ट्राइप टू की बात करें, स्ट्राइप्स आप समझ रहे हैं ना कि जैसे मान लीजिए मॉलिक्यूलर लेवल पे ये चीज़ें दिखाई गई हैं कि जो जीन है, सपोज कि ये इवन स्किप्ड जीन है, ये जो दिख रहा है इवन स्किप्ड जीन है, इसके कुछ एक्टिवेटर हैं और कुछ रिप्रेसर हैं। For even skipped stripe two is controlled by bicoid hunchback. Even skipped striped five, मतलब इसके लिए इवन स्किप्ड के पास फाइव साइड्स होती हैं बाइक्वाइड एंटीरियर के लिए, वन साइड होती है हंचबैक एक्टिवेटर के लिए। कहने का मतलब कि इसका मतलब ये हो कि इवन स्किप्ड को हंचबैक और बाइक्वाइड एक्टिवेट करते हैं, ठीक है। उसके लिए इवन स्किप्ड के पास एक्टिवेटर साइट होती है। बात समझ रहे हैं कि इवन स्किप्ड जीन उसके एक्सप्रेशन के लिए क्या होते हैं कि कुछ जीन होते हैं, जैसे कि बाइक्वाइड हंचबैक है। अब बाइक्वाइड हंचबैक इवन स्किप्ड के लिए एक्टिवेटर का काम कर रहा है, तो एक्टिवेटर बाइंडिंग साइट भी तो होनी चाहिए। तो इवन स्किप्ड के पास फाइव साइट होती है बाइक्वाइड के लिए, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये बाइक्वाइड सब है, ठीक है, जो ऐसे ऊपर की तरफ दिख रहा है ये सब एक्टिवेटर हैं, ठीक है, जो नीचे की तरफ दिख रहा है वो सब रिप्रेसर हैं। तो जिनकी आप अगर समझ पा रहे हैं डायग्राम में, हमें नहीं पता कितना समझ रहे हैं, तो ये क्या है, ये बाइक्वाइड है, ठीक है, ये सारे बाइक्वाइड। तो यहाँ पे देखिए ये कह रहा है एंटीरियर साइड में, एंटीरियर साइड में क्या है कि फाइव साइड, जैसे कि वन टू थ्री फोर फाइव, ये क्या है कि फाइव साइड्स है बाइक्वाइड के लिए, और वन साइड है हंचबैक के लिए, हंचबैक भी कहीं होगा, ठीक है, एंटीरियर के बाद यहाँ पे हंचबैक दिया गया है, ठीक। तो ये क्या है, ये स्ट्राइप्स नंबर टू की बात की जा रही है। This even skipped is repressed by Krüppel. अब जो नीचे की तरफ दिख रहे हैं वो मतलब रिप्रेसर है, ये रिप्रेसर है, जैसे कि जाइंट, क्रूपेल। तो इवन स्किप्ड के पास क्या है, इवन स्किप्ड के पास रिप्रेस करने के लिए क्रूपेल रिप्रेसर की तरह काम करा, Krüppel and giant. Even skipped is repressed by Krüppel and giant. तो क्रूपेल और जाइंट इवन स्किप्ड को रिप्रेस कर रहे हैं। It has three site for Krüppel, Krüppel के लिए तीन साइट होती होंगी, and three sites for giant, giant के लिए थ्री रिप्रेसर साइट होती है और रिप्रेस कर देते हैं। तो क्योंकि अब क्योंकि इनके कोऑर्डिनेशन हो रहे हैं ना, कहाँ पे इन जीन को एक्सप्रेस होना है, अभी इवन स्किप्ड कहाँ पे एक्सप्रेस होगा, कहाँ पे बाइक्वाइड हंचबैक की कॉन्सेंट्रेशन एक्टिवेट करेगी, कहाँ पे क्रूपेल जाइंट इस इवन स्किप्ड को क्या कर देंगे, आ, मतलब रिप्रेस कर देंगे। तो यही बात यहीं पे बताएगी। Such way concentration of protein make itself on the off take transcription decision, और इस तरीके से फिर ट्रांसक्रिप्शन होके अल्टीमेटली सेगमेंट्स का फॉर्मेशन होता है।